आफ़ जी परने भारीन, नीरोपी जंपणीयों के पीछे हम बताएं, क्या क्या अफेट करता वो भार्थ में किनों आ रहे हैं? और भार्थ तक थन्हें के जो प्रयाँ स्वाज़ रहे हैं? कहां से शुरू हुआ कि इन लोगों ने सुरू कि आफसा पता बड़े लेगा अब है कि भारत में बताए कि बहु सारी यूरूपिय को नहीं आये सबसे पहते को नाया उसके बाद ग्रच, फिर अग्रेज, उसके बाद देख, प्रांसिसी, अंत में आता भी है और जाता भी है सबसे लाश्ट भी खया है, सबसे पहले पुर्दगाली आया लेकिन सेकेंड लाश्ट में गया, ठीक है, पुर्दगाली जो है, सबसे पहले आया और सेकेंड लाश्ट में गया, लेकिन सबसे पहले गया कौन, तो देर, देर जो है, उन्होंने अपनी बिर्स कंपनी, अपन उर्दगाली उर्दगाली आए सटार्ट नाऊ अबावी आहीं। पूर्दगाली तो अइस्टिड या कंपणी है। सबसे पहले आने वाला कौन है सबसे पहले सबसे पहला जो पुर्दगाली है कौन है वास्पो डिगामा टी गामा ठीक है सबसे पहले पुर्दगाली है वो कौन है वास्पो डिगामा वास्पो डिगामा 1498 में आया लेकिन दूसरी बार कब आया दूसरी बार कब आया भरत यह दूसरी बार आता है पंद्रह सो दो ही सिर्व दूसरी बार ये भारत कब आया पंद्रह सो दो ही सिर्व लेकिन अगर कभी बोसर पूझ दे कि भारत आने वाला दूसरा पुर्दगाली कौन है कि ये सिर्व दूसरी बार तो आया है पंद्रह सो दो में लेकि दूसरा पुर्दगाली कौन है पहला पुर्दगाली तो हुआ सको डिलामा तो दूसरा पुर्दगाली कर नाम है कैबरल भारत में पहला पुर्दगाली कमपनी की इस्थापना भारत में पहली पुर्दगाली को कमपनी की इस्थापना कववा पंद्रसुति में यहां कमपनी नहीं कर, फैक्ट्री भारत में पहली पुर्दगाली फैक्ट्री की इस्थापना कारखाना पंद्रसुति यह स्थापना जो है वो कब हुआ तो पंद्रसुत दीन में हुआ कहां हुआ कोचीन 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 में पहला पुर्दगाली फैक्ट्री की इस्थापना की गई तो यहां पर पुर्दगाली ओने एक गवर्णर ने उतकिया यहां पर पुर्दगाली उने एक गवर्णर ने उतकिया कौँ था वो गवर्णर पहला पुर्टगाली गवर्णर कौन है उसका नाम है फ्रांसिस्को डी अल्मिडा फ्रांसिस्को डी अल्मिडा फ्रांसिस्को डी अल्मिडा भारत का पहला पुर्टगाली गवर्णर है इसने भारत में पुर्टगालियों को एक सक्ति के रूप में स्थापित कर दिया पुर्टगावर्टगाली गवर्णर के रूप में पुर्टगालियों को राजनी दिख सक्ति के रूप में स्थापित किया पॉलिटिकल पावर के रूफ में इसने क्या किया भारत में इसे स्थाबिक कर दिया क्या किया थे इसने अल्मीडा रे पॉलिसी लाया अल्मीडा के तोरा एक पॉलिसी लाया गया नीती उस नीती को बोला जाता है निला जल्ड ब्लू वाटर पॉलिसी ओफ ब्लू वाटर पॉलिसी ओफ ब्लू वाटर इसने ब्लू वाटर पॉलिसी ओफ ब्लू वाटर पॉलिसी दिया और ब्लू वाटर पॉलिसी के तहां अगर अरबियन सी में कर कोई ब्यापार करता है तो उस ब्यापार के बदले पुर्टगालियों को क्या देना होगा टैक्स देना होगा पुर्टगालियों को अगर कोई अरबियन सी के थ्रू भारत से ब्यापार करता है तो उसे टैक्स देना होगा क्यों टैक्स देना होगा इसलिए क्योंकि इस रूट को उन्हों नहीं ढूंड निकाला है तो अरवियेंभी शी को को अल्विरा ने अपना एक राजनितिक छेत्र के रूट में परिभासित किया उपाविसी दो钱 किया इसके तहर इसनीती के तहर ये एक टोकन जारी करता था जिसको बोलते थे कार्टेज कार्टेज नमग जो टैक्स की वसूली की जाती थी उर्दगाली जो हैं ये कार्टेज नमग टैक्स की वसूली करते थे और ध्यान रखेंगे ये टैक्स अकबर भी दिया था ये जो टेक्स है ये टेक्स पुर्दगालियों को अकबर भी दिया था कर्टेज है यहाँ पर पुर्दगाली बहुत मलगूत हो गए भारत में अलवीडा के बाद जो दूसरा गवर्णर बना वो कौन है कर्टेज है कर्टेज है कर्टेज ये इसको अलवीडा के बाद जो दूसरा गवर्णर बना वो कौन है उसका नाम है अलवुक्षण कहटा देशको Geo कर दो. हो या हूँ? दूसरा पुर्टगाली दवर्णी दूसरा पुर्टगाली दवर्णी का नाम है अलफांसो डी अलबुकर्क अलफांसो डी अलबुकर्क अलफांसो डी अलबुकर्क पुर्टगाली दूसरा पुर्टगाली गवर्णर था पुर्टगाली गवर्णर था इसे वास्त्विक संस्थापक माना जाता है इक्च्वर्टगाली पुर्टगाली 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 गवर्णर था है वास्तिक संस्थापक है इसने भारत में 1509 से 1525 इसकी तक सासनकिया-क्रिकिया किया क्या किया सबसे पहले यह भारत में पुर्टगाली जनसंख्या बढ़ाना चाहता था यह भारत में पुर्टगालीों की जनसंख्या को बढ़ाना चाहता था इसके लिए इसके लिए इसने पुर्टगालीों को पुर्टगालीों को भारतिय महिला से भारतिय महिलाओं से विवा करने का सला दिया इसने पुर्टगालीों को सला दिया कि वे भारतिय महिलाओं से विवा करें जिससे भारत में पुर्टगालीों की जनसंख्या पे विल्धी हो सकें इसे वो देश्ट के कारण हुआ कि जब इसने भारतिय महिलाओं से विवा करने का सला दिया पुर्टगाली पुर्टगाली फिरेटी हो गए बड़ इसे भारतिय लोग अपने बेटिया नहीं देने लिए जब विवा के लिए भारतिय महिलाओं नहीं मिली तब इसने बड़ा स्टेप लिया क्या किया इसने भारत में सती प्रथा पर रोग लगाता है ज्यान रखेंगे भारत में सती प्रथा पर रोग लगाने वाला पहला व्यक्ति कोई भारतिय नहीं बलकि एक उटगाली है इसने इसे एक समाजिक सुधारत के रूपने भी देखा जाता है अभी भारत में प्रतगालीओं का राजनीति केंदर कहा है और चीब क्यों क्योंकि वहीं उसका हिटपरट है प्रतगालीओं का सभी काम जो है वो कहां से हो रहा है और चीब से हो रहा है लेकिन अलपु कर्क को एक सहर पसंद था वो है गोवा लेकिन गोवा जो है वो वीजापूर राजी की अधिन था गोवा जो है वीजापूर राइजी की अधिन था तो उसने वीजापूर के सासक्त आदिल साह से युसूफ आदिल साह से गोवा लीज बरमागा उसे वहाँ पर ब्यापार करने की अनुमदी दे युसूफ आदिल साह ने पुर्तदालियों को गोवा देने से इंकार कर दिया और जब गुवा देने से इंकार कर दिया तब ऐसे में अलगो कर उसे समझाता करने के जिए बिलाता है आप समझाता करो सेम समझाता देखें कि समझाता कैसे हो रहाता पता है नाव कर दो अरबियन सी में बगाल की खापा, अभी अजी में वो दोनों एक नाव पर बैठ करके बात कर रहे थे अलगुकर्द और यूसूफ अदिल साथ जब यूसूफ अदिल साथ वहाँ पर भी उस समझाते हुए देने से इंकार कर दिया तो गरदद पकड़ करके उसको समझाते हुए और इस प्रकार से पंद्रह सो दो दस इस्वी में उसने विजापुर के साथ सक आल यूसूफ अदिल साथ से कौवाफ चलिया अलगुकर्द ने पंद्रह सो दस इस्वी में अलगुकर्द ने यूसूफ अदिल साह से गोवा चिन्वा कौशन पूछेगा कि यूसूफ अदिल साह कहा का था सकता ने तो पीजापुर के साह से किस्ते चिना तो यूसूफ अदिल साह से अधिया अधिया कर दो कर दो के आप है नई देखें अल्बुक करण के बाद जो एक और इंपॉर्टिट कोवर्नन है उसका नाम है नूना दी उन्हा पुर्दगालियों का एक और महत्पुन कोवर्नन है इसका नाम है नूना डी कुनहा और यह 1529 से 1538 तक आई गया कब से कब तक 1529 से 1538 इसमीं तक आई गया कि इसके काल में सबसे महत्पुर्ण काम हुआ हो यह कि 1530 में कि पुर्टगालियों कि राजधानी इसके साथ सक्काल में तुछ सबसे महत्पुर्ण काम हुआ यह पुर्टगालियों कि जो राजधानी है वो गोवा से कहां चला गया तो में गोचीन से गोवा और गोवा जो है पुर्टगालियों का पुर्टगालियों का पंदरह सो एक्सट इसवी तक राजधानी रहा पंदरह सो गोरे उनीस सो उनीस सो एक्सट इस वे तक अंत तक कह सकते हैं कि पुर्टगालियों की राजधानी रही पंदरह ने उनीस सो एक्सट इसी ने 1534 इसमें गुजरात से दमन और दीवचिन लिया इसने गुजरात के बासक बहादूर साह से दमन और दीवचिन लिया कब? 1534 में और इसी बहादूर साह का सेरा पती था कौन? कौन? कने बहाद? कब फाल राउप कर दोड़ाद? तो आधिल साह कर भी Gobierno GP자가 कने बढ़ें दोकिन भी好了 ये बहादूर साह के बहादूर साह के बासक 올 इसी ने कौन हती। जप्रेदः ने बादूर साह को बदक साह जपर 1857 इसके का बहादूर साह का बहाद? तो उगल सासक है, ये कहाँ, वीजापूर का सासक है कौन, नहीं, सिया, अरे पहमन अश्टेट आप लोगो बताए, सावन से बताएं देना तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर देखेंगे, इसने गुजराथ के सासक, बहादूर सासे, दवन और दीव चीन लेता है इसने अपना ब्यबार का छेत्र, बैसे किलिए परस्वी भारत में ही, गुजराथ, बॉम्बे, दमन दीव, पोचीन और तक्षी भारत कर सिमित रहा जब अग्रेजिटिटिएक कमपणी आती है, तो अग्रेजिटिटिएक कमपणी का सबन या संधर्स पुटगालेओं से भी होता है, और दच्थों से भी होता है जब पुर्टगालियों से जब यूद्ध हुआ तो बहुत सारा यूद्ध हुआ था जैसे बैटल अफ चॉल, बैटल अफ दियू इन सम्व में अंग्रेजों ने बार बार पुर्टगालियों को प्राजिस किया अंततब पुर्टगालियों ने अंग्रेजों के साथ बेहतर सबंद बनाने के लिए मेरिटर रिलेसंसिप बना दिया पुर्टगालियों की राज़कुमानी है कैथरीड पुर्टगालियों की राज़कुमानी कैथरीड कैथरीड का जो विवा है वो किस से हुआ है बड़िस राज़कुमान चाल से बड़िस राज़कुमान चाल से और इस वेवाहिक सबंद के बदले इस मेरिटर रिलेसंसिप के बदले पुर्टगालियों में इसमें अगरेजों को बंबई क्या मिला दहेद में ब्राप्ट हो अगरेजों को बंबई जो है वो दहेद में ब्राप्ट होता है अगरेजों को ब्राप्ट होता है और राएठों को ब्राप्ट होता है हो गया इस ब्यवाहिक सबंध के बाद जब अंग्रेकों के हाथ से बंबई निकल जाता है तो धीरे धीरे पुर्तगालियों की सक्टी जो है सिमित मिलाती है और वह अपना ब्यवार का छेत्र गोवा और दमन दिर्ट करता है वह जो है अपना ब्यवार का छेत्र हो सिमित कर लेता है वह वह दमन दिर्ट तक ही रहता है और यहां से इमर्जेंस होगा कि इसका बेड़ेस्ट इस्टिडिया को अभी आप आपको समझ में नहीं आएगा कि कैसे इसके कंपनी का इमर्जेंस होगा जब अनों और भी कंपनी पढ़ लेंगे तब पताशनों और भारत में जब यूरोपियं कंपनी आया तो यूरोपियं में जो अधंगाली जब आए तो इसका इंपेक्ट क्या पड़ा भारत से पहला पर इंटेक्ट यह पड़ा कि जो भारत और यॉरॉप के बीच बैपार ठॉप पड़ गया था बैपारिक सब्सक्राइब जो तूट गया थे तुर्कों के सेंटरल एसिया पर आक्रमन के कारण वह बैपार फिर से अश्टार्ट हुआ प्रिंटिंग प्रेस की अस्थापना हुई लेकिंग इतना बड़ा करांतिकाई चीज आ रहा है वह थी असान नहीं है अभी हम लोगों को लग रहा है सामानी चीजे हैं लेकिन ये एक रिवूशनरी कदब है ये अक्पर की गलती है कि इसे उस समय एड़ाट नहीं किया लिए अम आप लोगों को बताये कि जब गुज प्रिंटिंग फ्रेस की अस्थापना कहा किया गया तो और स्थापित किया था है किया नहीं था है फादर जैम्स एगस्टरस हिक्की को रहें जैम्स एगस्टरस हिक्की दूसरा चीस किया हुआ भारत में हम आप लोगों को जहानी जब बढ़ाए कि आपको बताये थे कि भारत में आलू टमाटर और कुछ निर्ची मिर्ची तमाटर पफीता नास्पत नास्पत नास्पती नहीं चैब होते उसको अनानस इन सब की खेती ये सब भारत के फूट नहीं है ये सब भारत से बाहर के इन सब की खेती भारत में किसने किया तो बुद्वाल्यू नहीं किया तो इन सब की खेती बुद्वाल्यू दौरा की गई और किसी इसका खेती किया है ये मक्का का भी खेती किया है को किया है किया है डच सबसे पहरे तो ये कि हॉलेंड के निवासियों को कहा जाता है डच वालेंड के निवासियों को क्या कहा जाता है इसके मन में भी लालत था अस्पेश और उत्गार को देख करके लालत तो सारी युरूपिय कंपणियों की युरूपिय देशों में था लेकिन ये स्ताकरात में पक्स क्यों बढ़ रहा है ये ब्यापार करना चाहता था भारत के साथ अमेरिका के साथ उन सब देशों के साथ ब्यापार करना चाहता था ऐसे में भार्त के साथ व्यापार करने के लिए 1602 में डज इस्ट इंडिया कमपणी अस्थाफित किया गया इसने अपना पहला फैक्टरी कहा स्थाफित किया इसने ही अपना पहला फैक्टरी कहा थाफित किया करफित किया इसने थाफित किया इसने पहला फैक्टरी कि जितने भी एरोपिय कंपनी आया सबने मसाला और हेंडी क्राफ्ट पर फोकस किया कि भारत के जो मसाले हैं और हेंडी क्राफ्ट हैं इन सब को खरिद कर भी यूरोप में पेचेंगे लेकिन उन सब से विप्रीत इसने भारतिय कपड़ों पर फोकस किया भारतिय वस्ट के व्यापार्पर केंद्रित था अत्राथ इसने यौरॉप को भारतिय वस्त्र का बाजार बनाया अत्राथ इसने यौरॉप को भारतिय वस्त्र का क्या बनाया बाजार बनाया यहाँ यह द्धान रखेगा कि सूरत में यह कंपनी जब खुला था खुला था सोलह सो पाँच मेंच सोलह स्टॉप पाँचिस्विन में यह कंपनी खुली थी झालrowर पाँब यह द्धान रखेग्प। यहाँता भारत में जब यूरोपिय कंपणी डश इस इंडिया कंपणी जब ब्यापार कर रहा था तो इसने भी अपना ब्यापारिक फैक्टरी मसूली पर्टिनम में पुचिन में कालिकर्ड में इन सब में जो स्थापित किया और दीरे दीरे कपड़ों के ब्यापार से ये भी भारती भारत के हंडिक्राप और क्या मसालों भी ब्यापार पर फोकस हो गया जैसे ही ये कपड़े के ब्यापार में सब्रित हो गया कपड़ों के ब्यापार पर जो सो फोकस होने लगा कौन British East India Company British East India Company का भारत में अभी सबसे बढ़ा परतिवर्ण दी है कौन? डच है तब देखेंगे क्या कि डचों और अंग्रेजों के बीच भारती प्यपार पर मोनोपॉली को ले करके भारती प्रोड़क्ट पर एकाधिकार को ले करके एक युद्ध होगा कौन सा? बैर्टल ओव बैदरा ठीट है भारती प्यपार पर एकाधिकार को ले करके अंग्रेज और डचों के बीच प्यद्धरा का युद्धूआ अंग्रेज और डचों के बीच जो है कौन सा युद्धूआ तो प्यद्धरा का युद्धूआ और जब बैटल ओफ बैदरा के बाद युद्धूआ होता है तो इस युद्ध के बाद डच कंपणी कहा सिफ हो जाता है मसाला दिप ये जो है ये कहा सिफ हो जाता है मसाला दिप मसाला दिप क्या है इंडो, नेसिया और जावा सुमात्रा इंडोनेसिया और जावा सुमात्रा इंडोनेसिया जावा सुमात्रा को मसाला दिप स्पाइस आइलेंड के नाम से भी जाना जाता है मैं ताला दिचले जैं जोट का हुआ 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 जोट का अंग्रेज एकिद करके सब को हटा रहे अब बच गया फ्रांस अंग्रेज लास्ट मन लोग पढ़ेंगे इससे पहले एक बचार को और देग तुर लिख लेजे अग कियु checkingrovif नकिद एकार ईश्टा लोगना की जरान सब ही हुन अनकिर देज आग डना की का लेजिए 1010 चौश्टियूं सबस्ट ओठे मेंड साथ ले आग प्रेजिक कुछ जिए सिस्टी। इसींए dividing बुपूंपनपने हिपर घार, दर्सलिए महत भी और शब प्रड़ो द्रावनपन पूउड क्यारला का त्रावन को हो गया देनिस इस इंडिया कंपनी ने अंग्रेजों को अपना कारोबार बेच दिया अंग्रेजों को अपना कारोबार बेच दिया अग्या के दिया अभी लो कुछ दिया इस इंडिया को अंग्रेजों को अग्यर Health इस्ट इंडिया कंपणी फ्रांसिसी इस्ट इंडिया कंपणी कि भार्प भार्प नहीं यूरॉप में दो राजवन्स है तो सबसे पहरे जेश चाल लेजिए एक प्रिटैन और दूसरा प्रांस प्रिटेंट में जो राजवन्स है हो है ट्यूदर राजवन्स और प्रांज में जो राजवन्स था था पुर्फो वर्स ये दो राजवन्स थी फ्रांस यौराम का सबसे सक्थिसानी राचे है फ्रांस जो है वो अभी यौराम का सबसे सक्थिसानी राचे तो फ्रांस क्या करता था यूरॉप के जितने भी बड़े देश थे उसको तोड़ देता था और ऐसा तोड़ता था कि वो डेवलप्ट ना कर सके उसके पास मिनरल्स के डिस्ट्रिब्यूशन ऐसे होते थे या पिर ब्यापार वाली जी को लेकर के ऐसा होता था कि वो कभी वी एक संगठित ना हो सके और कभी उन सब में मित्रता ना हो सके खोड़ करके रखता था फुट डालो राजकरों की नीतिगत था फ्रांस कान प्रकता था बुरी यिरॉप में यहां कि वहां पे जो रैड इंडियन है वो तब नहीं करते आंगांगरेंगों ने इसी रे तो वहां पर नोगों कशोसन होता है तो अंग्रेज जहां जहां रखेंगे यूरोपियन जहां जहां रखेंगे वो फुट डालो रास वरू की नहीं थी कि नहीं काम करेंगे ही करेंगे यूरोपियन किसी का अच्छा दोस्त नहीं हो सकता है किसी का अच्छा दोस्त नहीं होता है अब बोलेंगे रूस चो रूस इसलिए है क्योंक्कि हम उससे हधियार करते मे क्था सकत Baris हाली बताया है आज खड़ीं देंगे फिर पाकिस्तान कुछ सजा देना सुरू करते हैं तो उन लोग को है आप बोले में साथ फ्रांस भी तो बहुत अच्छा है फ्रांस भी तब तक साथ देगा जब तक हम उस्से समान खरेते हैं अब देखें ना वो निकुलियर डिल रद क पड़ेंगे तो फ्रांस का एक कंपनी है अरे वा है थता है आप आप झालते हूंगे अरे वा कंपनी है जो भारत में निकुलियर प्लांट्स को बनाने के लिए काम कर रहा है बहुत तरा टेंडर मिला है उसको दो-थीजे मैं का बट वो और टेंडर चाह रहा था और चाह रहा था कि उसका जो profit हो profit वो अपने ले जाए लेकिन उसके साथ कुछ contract हुआ था पर्मोन सिंग की सरकार की थी कि उसका जो investment डेंट जो profit होगा वो भारत नहीं invest करेगा तो उन सब सर्पों को लेकर के फ्रांस भी जो हैस हमेसा लाप पर रखे कर तभी देगा ऐसा नहीं है फोकेट में देदेंगा हूँ फैसा देंगे तभी देगा तो ये सब युरोपिय जितनी मी युरोपिय कंपनी है वो हमेसा एक दूसरे को लड़ा करके लड़ा करके रून करना चाहिए इसमें सबसे जाला करता था फ्रांस इसके पास उस समय की सबसे बड़ी आगी था और इसके पास उस समय का सबसे बड़ा नेवी था नेवी क्या था कि इसके पास सिर्फ लोटे रहे थे और कुछ नहीं थे सब उद्री लोटे थे लेंड है नहीं जो खेंटी करेगा आइलेंड है यह ओपर से ठंड परदेश है तो बर्प से ठाका रहेगा अभी तो ग्लोबल वार भी पड़ा है इसका हाई स्मेंट किया है तो चार सु साल पहले समधिये पिता ठंड रहता होगा कहा है आप मैप पर जाकर देखियेगा आपको पता चल जाएगा कि क्या आथ ध्रवी शें द्रवी है तो बर्प से ठाका रहा रहा है तो इसकी जो निर्भरता थी वो लूट पर ही निर्भरता जैसे सुमालिया है अभी सुमालिया का काम सुमालिया का मुख्य जो रोजगार है हो क्या है समुदर को लूटना उसका में रोजगार है बाग नहीं सकते उससे तो ये वही काम करता था जनजादियों का भी छेतर था इसके पास बड़ा लेंड है मिन्रोद सर्पुछ है इसके पर संसादन है तो फ्रांस का मानना था कि यूरॉप में कुछ भी चिडियां भी मरा है तो उस चिडियां को क्या करना है वो देश उसे पहले पूछ लें तब कुछ हो किसी भी घजना पर छोटा से छोटा भी बेट अठोग फ्रांस वहां का एपेरिंस महां जलूई है और ब्रिटैन चाहता था कि वो भी वहां रहे यूरॉपिय कंट्री में किसी भी परकार का विवाद हो तो उसमें एपेरिंस ब्रिटैन का भी हो तो इन दोनों के बीच लगता संगस होता था हमेशा संगस होता था यही दोनों आपस में लड़ते थे बीच में दो परस जाते थे एक कुछ इदर से आगए एक कुछ इदर से आगए बात में दब लगा कि ने एक संसारा खरब हो रहा है ये दोनों आपस में मिल जाएंगी अब जो भी इन सब कर सांदे रहाता वो एक तरफी गाएंगी дополн लडाई इन दोनों के बीच में है लड़कोई और रहा है और वही है फंच़्ोंट बल्डवार और सकेड्ड बल्डवार फ़स्ट वर्डवार और सकेट वर्डवार का इरिसेशन दिखिएगा रस्तुरुवाद दिखिएगा ये दोनों दुस्मन है फ़स्ट वर्डवार में दोनों दुस्मन हैं सकेट वर्डवार में दोनों दुस्मन हैं दोस्त कैसे बन जाते हैं युद्दम में जब होता है दो इसको बाहर करो और वही है जर्मनी इटली जर्मनी और इटली जो है जर्मनी को इस ने 365 भागों में बाठ दिया ला जर्मनी इतना वड़ा देश है था उसमें 365 देश थे अहुं 365 देशों में से अकेला सबसे बड़ा जो देश था वो था परसा अभी नहीं है वो जर्मनी का पार्ट है भी परसा और परसा के पास 56 परसेंट था मतब 45 परसेंट में तो बिश्मार्ख जर्मनी का एक व्यक्तिता बिश्मार्ख वो जानता था फ्रांस की इस पॉलिसी को वो जानता था कि इसको सबक सिखाना बहुत ज़िए फ्रांस को सबक सिखाना बहुत ज़िए तो फ्रांस का एक राजा था उसका नाम है लूई 14 फ्रांस का एक राजा है जिसका नाम है लूई 14 लूई 14 का मानना था कि ब्रिटैन इसलिए सक्तिसाली है क्योंकि ब्रिटैन के पास क्या है भारत ब्रिटैन जो है इसलिए सक्तिसाली है क्योंकि उसके पास क्या है भारत है तो अगर उससे भारत हम चीड़ लेते हैं तो ब्रिटैन कमजोर हो जाएगा और ब्रिटैन कमजोर हो जाएगा तो यूरॉप में जो इसका एपैरिंस है उख़द हो जाएगा यह हुट खड़ा नहीं हो पाई अमेरिका यहीं किया रसिया के साथ है आपको क्या लगता है कि भारत अगर रसिया से हधियार खरिता रहता तो रसिया को तोड़ देता अमेरिका नहीं तोड़ पाई था रसिया तबहें तक हिमत्वाला था जब तक भारत से हधियार खरिता है 1991 से घरिता हुए लेकिन पूरी तरह से डिपेंटेंसी रसिया पर था है कि लेकिन 1991 के बाद में बहुंसतरा मिसाइल प्रोजेक्ट काम कि अधीन possiamo Juni P. C. घ aquest हैं कौन कोound इन ऊब है कि तो जब बंद के बहुंस दार का को ना टे हो तो मुसाइल का जो प्रोजेक्ट ना ना यह-एप, हधिया राय प्रना बंद कर दिये देरे देरे उसका इंकम घटने लगा पर जब इंकम घटने लगा तो अमेरिका और रसिया के बीच जो वाट चल रहा था पाई पोलर जो वाट खा अवाज तो वही थी रसिया की बड़ संसादन तो है नहीं उसके पास तो युद्ध कोई नहीं चाहता पबलिक कभी युद्ध नहीं चाहता युद्ध हो क्योंकि पता है सब को कि युद्ध का मार उसी पर पड़ेगा टैक्स उसी का पड़ेगा खाने की कभी उसी को होगी संसादनों की कभी उसी को होगी राजा को क्या है राजा अपने प्रतिष्टा को बरहाने के लिए सक्ति पर्दस्टर करने दी यूद्ध करता रहा है तो जैसे यूद्ध में इंबॉर्में हो था बिद्रो हो गया रसिया पर अल्गाओं की मांग करने लगे तो यहां पर भी देखें के ग्या कि प्रांस का मांगना था कि इसको आठी ग्रूप से कमजोर कर दो और आठी ग्रूप से कमजोर करने के लिए उससे भारत छेल दो वहीं 14 साधार का अदमी नहीं है दुनिया के ताकतवर देसों में से एक ताकतवर राजाओं में से एक है पता इसका हाइट कितना था साध फिट नौ इंच और दिप्ता भी था वैसा ही घली के जैसा और यूद्ध जब करने जाता था ना तो जान बुज़ करके देट भी बन जाता था नतलो हाप पेंट पहनता था खोपड़ी के जैसा चेश्ट पर लगाता था कवस के जैसा ताकि लोग जो सेना है बाद देख करके डर जाते देख करके इसको डर जाते जैसे बलबन था ना लोग तो अपने आपको भूद्र भ्यंकर रूप बना करके रखता था वैसे ही यह अपने लाइफ अश्टाइल से भ्यंकर रूप बना करके रखता था यह बहुत ही श्ट्रिक्ट एक प्रकार्टक डिक्टेटर अगर यह नहीं होता फ्रांस में तो फ्रांस की करांती में होती है फ्रांस की करांती इसलिए हो भी क्योंकि ये इस्ट्रिक्ट था और इसका जो सक्सेसर फाल लुई 16 वो लिबरल था तो जब भी दादा जी अगर इस्ट्रिक्ट हो गए और पिता जी लिबरल हो गए तो बच्चा उधर्ण हो जाए गए आप जो भाट आप वह पुद्वाद करें अगल्यों कि प्रैक्टिकल चीजें इसको कोई जुटला नहीं सकता है इसको कोई भी जुटला सकता है आप अपने बच्चे को अगर प्रैटिकली लाइप में रश्टिक टुकेगा जब वो आज नी तो कल भी उसको बहुत बढ़ने बेढ़ेगा देखेगा उसको अजादी जब मिलेगा उसको जीना चाहेगा और अजादी जब जीना चाहेगा उ उसका प्रैमरी जो चीजे है उप अब टक जाएंगी तो इतियास में यहां पर यह भी बताया गया कि लुई 48 का एक मंतरी है जिसका नाम है कोलवड लुई मंत्री तो लुइन सार्टीन के मंत्री कोलबार्ट नहीं फ्रांसीसी इस्ट इंडिया कंपणी अस्थापित किया 1664 इसने फ्रांसीसी इस्ट इंडिया कंपणी अस्थापित किया 1664 में और जब 1664 में इसने फ्रांसीसी इस्ट इंडिया कंपणी अस्थापित कि तो इसका पहला फैक्टरी परतम जो फैक्टरी है वो कहां कुला सूरत में इसको competition लेना है क्योंकि सूरत नहीं अभी गड़ है किसका अग्रेजों का कब खुला 1665 1664 में खुल जाता है December में 1664 में ये पहले फैक्टरी भी खुल गए इसकी और यहां से संघर्स होगा France और Battle का इसको Angle France Conspiracy के नाम से या Angle France Battle के नाम से जाना जाता है Basically ये यूथ है करनाटक यूथ के नाम से जाना जाता है इन दोनों के बीच भारत के ब्यापार्ट पर अधिकार को लेकर के तीन यूथ लड़ा जाएगा तीन करनाटक यूथ लड़ा जाएगा और भारत में French Governor रहेगा जिसका नाम है डोपले डोपले जब तक भारत में रहेगा अंग्रेजों की कोई दाल लगी गलेगा दूसरा जब करनाटक यूथ होता है तो दूसरा करनाटक यूथ में अंग्रेज हाजाते है France और Britain के बीच जब संधी होती है तो संधी में एक ही सर्थ था कि हम लोग कुछ नहीं करेंगे किसी परकार का French Company में French Considency में Interfair नहीं होगा British Interfair बसरते डोपले को वापस बुला लिए डोपले कहता रहे गया कि मुझे मत बुला रहा और ना परबाद हो जाओ संधी के सर्थ में France इसको नहीं एकसेप्ट कर लिया कि मैं डोपले को बुला लुगा और डोपले को बुलाया और France अंदर बाद रुगा कैसे उनेक्ट क्लास को उतादें